यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के पाँच आलू लिए हैं और इसे अच्छे से हम धो लेंगे। थोड़ी देर मैंने इसे पानी में रखे हैं ताकि जो भी एक्स्ट्रा मिट्टी वगैरह होती है वो झड़ जाए और अच्छे से क्लीन हो जाए। तो अभी मैं इसको छील लूँगी और इसे छीलने के बाद हम इसे कर लेंगे कद्दूकस। तो यहाँ पे मैंने लिया है इस तरह का कद्दूकस, ये बारीक साइज़ के भी है। तो मैं यहाँ से इस तरह का जो मोटा साइज़ जो होता है उस तरह से मैं करने वाली हूँ, ताकि जो मतलब जो किस बनाएंगे हम उसका तो टूटे नहीं। अगर थोड़ा बारीक और कर लेंगे तो मतलब जब हम तलेंगे या थोड़ा सा हम कुछ क्रश करने जाएंगे तो वो टूट सकता है, इसलिए मैंने थोड़ा मोटा साइज़ का लिया हुआ है। और पानी देख सकते हैं पूरा स्टार्च उसमें है। तो अभी यहाँ पे भी मैं दो तीन पानी से इसे अच्छे से धो लूँगी। पानी आपको अभी साफ नज़र आ रहा होगा, लेकिन इसका भी अभी स्टार्च निकलना बाकी है। तो इसे मैं अभी और दो पानी से धो लिया है और ये देख सक देख सकते हैं आप, ये पूरा पानी जो है बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है। लेकिन इसके बाद भी स्टार्च निकलना बाकी है, क्योंकि अभी हमारी अगली प्रोसीजर जो है वो है उसे थोड़ा सा बॉईल कर लेंगे, थोड़ा सा नमक डाल के। तो इसे मैं इसमें डाल दूँगी और बस एक उबाल लाना है, ज़्यादा पकाना वगैरह नहीं है। बस इस तरह से एक बॉईल आ जाए तो इसे हम कर लेंगे बंद। और जो ऊपर ऊपर आपको दिख रहा है ये है इसका स्टार्च, ये देख सकते हैं मैंने गैस बंद कर लिया है। बाकी का स्टार्च मैंने निकाल दिया था, थोड़ा थोड़ा बचा हुआ है इसे भी मैं निकाल दूँगी और इसे मैं अभी ठंडे पानी में डाल दूँगी। आप चाहे तो आइस वाटर जो होता है उसमें भी डाल सकते हैं, मैंने नॉर्मल पानी लिया है ताकि जो एक्स्ट्रा कुकिंग है वो रुक जाए। और यहाँ पे मैंने तौलिए पे थोड़ा सा इसे सुखा लेंगे, जो छोटा नैपकिन वगैरह है। तो इसमें हम रख देंगे थोड़ा मतलब पंद्रह से आधे घंटे तक के थोड़ा सा छोड़ देंगे इस तरह से। अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप तुरंत ही इसे तल भी सकते हैं। और तलते समय इस बात का ध्यान रखें कि हाई फ्लेम पे हमें तलना है, जो गैस है हाई फ्लेम पे होनी चाहिए। लो फ्लेम पे अगर करेंगे तो उसमें तेल भी ज़्यादा रह जाएगा। तो ये देख सकते हैं झाग पूरी तरह से बंद हो चुकी है। और थोड़े-थोड़े करके हमें छोटे-छोटे बैचेस में ही तलना है, एक साथ पूरा नहीं डालना है, नहीं तो जो क्रिस्पीनेस होता है वो जिस तरह से हमें चाहिए वो नहीं मिलेगा। ये आप देख सकते हैं। और इसके पहले भी मैंने कुछ वीडियो डाले हैं जो फास्ट के लिए हैं, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो ये देख सकते हैं आप कितने अच्छे से है, क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अभी मैं इसे एक प्लेट में निकाल दूंगी। इस तरह से थोड़ी दूसरी जो छन्नी है उस पर निकाल दूंगी, जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा।
और इसके बाद मैं बाकी के इस बैचेस भी कर लूँगी। और उसके बाद मैं यहाँ पे मूंगफली जो है उसे भी हम फ्राई कर लेंगे, क्योंकि इसके बगैर तो इसमें मज़ा आना ही नहीं है। तो यहाँ पे मैंने मूंगफली थोड़ी ज़्यादा ली हुई है, आप चाहे तो अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसे कुछ मतलब मेज़रिंग नहीं है कि इतना ही लेना है। मैं इसलिए ज़्यादा ले रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को जो मूंगफली है बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं उसमें थोड़ा ज़्यादा ही ऐड करूँगी। तो ये देख सकते हैं सब कुछ तल के हो चुका है। और आप चाहे तो इसमें किशमिश और काजू को भी फ्राई करके डाल सकते हैं, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अभी हम इसे कर लेंगे मिक्स और इसमें डाल देंगे कुछ बेसिक से मसाले। तो काली मिर्च पाउडर डाली है मैंने थोड़ी सी, थोड़ा सी शक्कर पाउडर, थोड़ा सा सेंधा नमक इसमें मैंने ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैं हाथ से ही कर रही हूँ। आप नॉर्मल अगर नमक खाते हैं तो वो ऐड कर सकते हैं, और काली मिर्च अगर आपको पसंद नहीं है तो आप लाल मिर्च पाउडर अगर खाते हैं उपवास में तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी बिल्कुल हमारा जो चिवड़ा है उपवास का बिल्कुल तैयार हो चुका है। आज है महाशिवरात्रि, तो I hope कि आप ये ज़रूर बनाएंगे और आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए eat healthy, stay healthy, bye bye.